नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल A to Z repairing में। दोस्तों ये ceiling fan है और इसमें एक प्रॉब्लम है कि जब मैं इसमें लाइन देता हूँ तो लाइन देने के बाद में ये चलता है, पर 5-7 मिनट या 10 मिनट चलने के बाद में ये बहुत ही ज़्यादा आवाज़ करने लगता है। तो सबसे पहले तो मैं आपको चला करके दिखा देता हूँ। तो अभी मैं इसमें लाइन दे दे रहा हूँ और लाइन देने के बाद में देख सकते हैं ये बिल्कुल चल रहा है अभी ठीक ठाक, पर कुछ देर चलने के बाद में इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगेगा और ये वाइब्रेट करने लगता है जो पंखा हमारा। इसमें भी हल्का हल्का आवाज़ है, तो किस तरह का वाइब्रेट करता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। कुछ देर पंखे को मैं चलने देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं कुछ देर पंखा चलने के बाद में ये बहुत ही आवाज़ कर रहा है और ये पूरा हिल रहा है पंखा हमारा। और अभी तो कम है, पर इसमें जब डैना लगा हुआ होता है तो बहुत ही ज़्यादा आवाज़ करता है और बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता है। ऐसा लगेगा कि इसका नट बोल्ट टूट के गिर जाएगा, इस तरह डरावना वाइब्रेट होता है पंखा में। तो आज के वीडियो में मैं इस तरह के प्रॉब्लम को ठीक करके दिखाने वाला हूँ और ये बताने वाला हूँ कि किसी भी ceiling fan में जो इस तरह का प्रॉब्लम होता है वाइब्रेट करने का, वो कहाँ से होता है और उसे कैसे ठीक करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से करना चाहूँगा रिक्वेस्ट कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल का आइकन दिख रहा है उसे प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर ले, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले। और दोस्तों यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए आपका समय को वेस्ट किए बिना वीडियो को शुरू करते हैं। तो जब भी आप ये तार खोलेंगे तो आपको ध्यान में रखना है कि कनेक्शन कैसे है, नहीं तो गड़बड़ा जाएंगे। और यदि आपको इसका कनेक्शन आता है तो वो अच्छी बात है, और यदि आपको कनेक्शन नहीं आता है तो इस पर मैं एक वीडियो बनाया हूँ, वो वीडियो आप देख करके इसका कनेक्शन को आप आसानी से कर सकते हैं। तो अभी मैं सारा कनेक्शन को हटा करके पंखे को मैं खोल लेता हूँ। और ये बॉडी को आर्मेचर से निकालने के लिए ज़मीन पे इसको इस तरह से नीचे पटकना है, हल्का हल्का, ज़्यादा झटका के साथ नहीं पटकना है, नहीं तो इसका पेपर जो झड़ जाने के बाद में ये बॉडी करंट हो जाएगा। तो हल्का हल्का मैं अभी ज़मीन पर इसको पटक के खोल लेता हूँ।
तो दोस्तों आर्मेचर को मैं डाला से अलग कर लिया हूँ और अलग करने के बाद में देख सकते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम था जिसके कारण जो है हमारा पंखा वाइब्रेट कर रहा था और आवाज़ कर रहा था। तो यहाँ पे सेफ्ट पर जो है घाट बन गया था, मतलब कि ये सेफ्ट कट चुका है। तो ये सेफ्ट कट चुका है, बहुत ज़्यादा नहीं कटा हुआ, पर इतना से भी जो है हमारा प्रॉब्लम क्रिएट होने के लिए काफ़ी है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है कि इस तरह का छेनी से जो है इस पर हल्का हल्का जो है बावरी बनाना है, मतलब कि इसको पंच करना है। और पंच कैसे करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। इस तरह का एक बीट ले लेना लकड़ी का, और बीट पर जो है इस तरह से पंखा को रखने के बाद में इसमें दो व्यक्ति का जरूरत पड़ेगा। एक ये आर्मेचर को जो पकड़ेगा और आप जो है इस तरह से छेनी को लगा करके यहाँ पे बावरी बना सकते हैं। और इसको मतलब कुल मिला के बावरी इतना बनाना है कि इसके लेवल में आ जाए ये घाट जो है, ताकि बैरिंग जब इसमें लगे तो बैरिंग जो अच्छा तरह से जो है टाइट हो सके, जैसे कि इसमें है, ठीक है। तो यहाँ पे घाट बनने के कारण बैरिंग हमारा ढीला लगेगा और जब पंखा चलेगा तो ये मैग्नेट बनाता है, तो उस समय इस तरह जो है ये वाइब्रेट करता है, ठीक है। तो अभी मैं इसको अकेले पंच करने वाला हूँ, मेरा एक्सपीरियंस है और अभी मेरे पास कोई एक्स्ट्रा कोई व्यक्ति नहीं है जिसको मैं ये पकड़ने के लिए कहूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये हमारा सेफ्ट जो है उसको मैं पंच कर लिया हूँ और पंच करने के बाद में पंखे को मैं अभी कसने वाला हूँ और कस करके मैं दोबारा से चेक करता हूँ। इसके बाद देखते हैं कि हमारा प्रॉब्लम ठीक हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों देख सकते हैं पंखे को मैं पूरी तरह से कस लिया हूँ और कसने के बाद में जब मैं इसको चला रहा हूँ तो ये बिल्कुल आवाज़ नहीं कर रहा है, एकदम स्मूथ चल रहा है और ज़रा सा भी वाइब्रेट नहीं कर रहा है। अभी इसको मैं 5-7 मिनट जो है चलाया हूँ पर ज़रा सा भी पंखे में वाइब्रेट नहीं हो रहा है। तो आज के वीडियो में इतना ही नॉलेज देना था। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, कुछ सुझाव देना तो कमेंट करें और दोस्तों हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इसी तरह का वीडियो मैं आपके लिए हमेशा अपलोड करता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।